तो जब भी स्लिप डिस्क की सर्जरी की बात आती है तो सब घबरा जाते हैं कि हमें तो सर्जरी बिल्कुल करवानी नहीं है। पर मैं आपको ऐसे चार सिम्टम बताऊंगा जिसमें आपको सर्जरी जो है वो मस्ट होती है, ज़रूर करवानी है। ये सिम्टम आपने हमेशा याद रखने हैं। अगर आपको यूरिन कंट्रोल या आपका जो टॉयलेट का कंट्रोल है, यानी इसको हम ब्लैडर और बाउल कंट्रोल बोलते हैं, अगर वो ख़त्म हो जाएगा, यानी आपका यूरिन फ्लो हो जाता है, आपको फीलिंग ही नहीं है वहाँ पे, उस एरिया में आपको फीलिंग नहीं है, तो आपने इस केस में सर्जरी करवाने के लिए ज़रूर जाना है। सेकंड, अगर आपको, अगर आप अपने टोज़ पे खड़े हो नहीं पा रहे या अपने हील पे नहीं खड़े हो पा रहे, या हमने टेस्ट करना है कि हमें वीकनेस तो नहीं आ रही लोअर लिम्ब में, क्योंकि कई बार क्या होता है पेशेंट जो है वो अपने टोज़ पे नहीं खड़ा हो पाता, ना ही हील पे खड़ा हो पाता, ये आपने चेक ज़रूर करना है। थर्ड इंपॉर्टेंट आता है सैडल एनेस्थीसिया, इसको बोलते हैं। अगर आपका ये जो अपने एनल एरिया के आसपास, बटक के आसपास या हमने फ्रंट में हमारा पेरिनियम एरिया जिसको हम बोलते हैं, नेवल से थोड़ा सा नीचे, अगर उस एरिया में आपको बिल्कुल एनेस्थीसिया हो रहा है, आपको बिल्कुल जो फीलिंग है वो नमनेस हो रही है, एक उस केस में। फोर्थ सिम्टम में आता है कि जब हमने स्लीपर पहने हैं, शूज़ पहने हैं, तो इतनी हमें फीलिंग नहीं है पैर में कि कब स्लीपर निकल गया हमें पता नहीं लगा। तो इतनी अगर नमनेस, इतनी फीलिंग ख़त्म हो गई अपने पैर में कि आपको पता नहीं है कि आपने चप्पल पहनी है नहीं पहनी है, एक उस केस में। तो ऐसे चार कंडीशंस आते हैं, इसको हम cauda equina syndrome बोलते हैं। तो Cauda Equina Syndrome जो है इसमें हमें सर्जरी मस्ट होती है। तो ये पेशेंट को पता होना चाहिए जब भी स्लिट, इसको Cauda Equina Syndrome बोलते हैं, अगर ऐसा किसी को भी हो रहा है तो वो सर्जरी के लिए ज़रूर उसको जाना चाहिए, कोई भी उसको वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ऐसे चार सिम्टम हैं जिसमें सर्जरी मस्ट होती है।
इसको।
तो अपने सिम्टम्स को चेक कीजिए और फिर आप अपनी डिसीजन लीजिए।